हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो बोर्ड एग्जाम 2025 काफ़ी नज़दीक है, आप लोग पूरा फोकस कीजिए अपना पढ़ाई में। और इस बार 99 टारगेट कितने बच्चे सेट के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। 99 टारगेट सेट अगर आप करते हो तो आपका परसेंट काफ़ी अच्छा आ जाएगा, क्योंकि आप उसी प्रकार से तैयारी कीजिएगा कि 99 आपका आ जाए। आप स्टेट टॉपर के लिस्ट में भी आ सकते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं, अगर आप फर्स्ट सेकंड थर्ड टॉपर आते हैं स्टेट लेवल में तो आपको 3 लाख रुपए, 2 लाख रुपए और 1 लाख रुपए इनाम राशि मिलता है, और साथ में मोबाइल और लैपटॉप। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और इस बार आप सभी स्टेट टॉपर का टारगेट सेट कीजिए। आप सभी को मैं इस चैनल के माध्यम से मदद करूंगा, क्वेश्चन बताऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, आपका डाउट क्लियर करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इस बार 2025 में 99 का टारगेट सेट करते हैं। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को पिछला साल का क्वेश्चन यानी कि 2024 का ओरिजिनल क्वेश्चन बताने वाला हूं। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत सारा question back to back repeat होता है, इसीलिए सभी क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा। आप लोगों का जो फाइनल बोर्ड परीक्षा होगा फरवरी में होगा, फरवरी तक आप लोग सिलेबस कवर कर लीजिए और रिवीजन भी कर लीजिएगा। देखिए इस बार 2025 में नया बुक आया है, काफ़ी सारा पुराना बुक से चैप्टर को हटाया गया है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर मैं 2024 का सभी क्वेश्चन को बताऊंगा तो एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करूंगा, ठीक है। जो इस बार सिलेबस में है वो भी नहीं है, वो भी पिछला बार जो आया है सब बताऊंगा। सभी क्वेश्चन को एक बार कवर जरूर कर लीजिएगा और जो सिलेबस से हट गया है उसको तो देखने का जरूरत नहीं है, पर यहाँ पर मैं आप लोगों को वो क्वेश्चन पढ़कर बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए खंड ए यानी कि सेक्शन ए पहला नंबर, यूरोपीय महादेश का सबसे प्रभुत्वशाली वर्ग में कौन था जो सामाजिक और राजनीतिक रूप से जमीन का मालिक था? तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है पादरी वर्ग, दूसरा कुलीन वर्ग, तीसरा किसान वर्ग, चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा कुलीन वर्ग, ठीक है। इसको आप लोग याद करते चलिएगा, बहुत सारा क्वेश्चन रिपीट होता है बार बार हर एक साल। अगला सेकेंड नंबर देखिए, 1434 में प्रसा की पहल पर एक सीमा शुल्क संघ बना जिसे जालवेराइन के नाम से जाना जाता है। इस संघ में अधिकांश कौन राष्ट्र शामिल था? पहला ऑप्शन है जर्मनी, दूसरा रूस, तीसरा फ्रांस, चौथा बेल्जियम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला जर्मनी। अगला देखिए तीन नंबर, तीन नंबर का क्वेश्चन है, प्रारंभ से ही फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने किस प्रकार के कदम उठाए जिनसे फ्रांसीसी लोगों में एक सामूहिक पहचान की भावना पैदा हो सकती थी? पहला ऑप्शन देखिए, एक संयुक्त समुदाय के विचार पर बल दिया। दूसरा ऑप्शन है एक नया फ्रांसीसी झंडा यानी कि तिरंगा चुना गया। फिर देखिए तीसरा सी नंबर, स्टेट जनरल का चुनाव सक्रिय नागरिकों के समूह द्वारा किया जाने लगा। और चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा इनमें से सभी। फिर देखिए नेक्स्ट चार नंबर, 1920 के दशक की शुरुआत में एक उग्र गुरिल्ला आंदोलन गुडेम की पहाड़ियों पर फैल गया। गुडेम भारत के किस राज्य में स्थित है? पहला ऑप्शन है कर्नाटक, दूसरा तमिलनाडु, तीसरा आंध्र प्रदेश, चौथा मिजोरम। तो इसका सही आंसर देखिए ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। फिर देखिए पांच नंबर, अवध किसान सभा का गठन करने का उद्देश्य क्या था? पहला ऑप्शन है लगान को कम करना, दूसरा बेगार को समाप्त करना, तीसरा जमींदारों का बहिष्कार करना, चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर देखिए ऑप्शन नंबर चौथा, इनमें से सभी। फिर देखिए नेक्स्ट छठा नंबर, भारत से अफीम का निर्यात कहाँ किया जाता था? बताइए भारत से अफीम का निर्यात कहाँ किया जाता था? पहला ऑप्शन है पुर्तगाल, दूसरा चीन, तीसरा अमेरिका, चौथा यूरोप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा चीन। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सात नंबर, ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए किया गया था? पहला देखिए, पहला ऑप्शन है वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देने, दूसरा उच्च रोजगार और सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देने, तीसरा वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित करने और चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, इनमें से सभी। फिर देखिए नेक्स्ट अगला आठ नंबर, मशीन उद्योगों के युग से पहले अंतर्राष्ट्रीय कपड़ा बाजार में किस देश के रेशमी और सूती उत्पादों का ही दबदबा रहता था? पहला ऑप्शन है जर्मनी, दूसरा जापान, तीसरा भारत, चौथा रूस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, भारत का दबदबा बना रहता था। फिर देखिए नौ नंबर, नौ नंबर का क्वेश्चन है, गुटेनबर्ग द्वारा मुद्रित पहली पुस्तक का नाम बताना है। कौन सी पहली पुस्तक थी? पहला ऑप्शन है त्रिपिटक, दूसरा बाइबल, तीसरा रामायण, चौथा कोजिकी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा बाइबल। फिर देखिए नेक्स्ट दस नंबर, भारत में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पहला ऑप्शन है पुर्तगाली मिशनरी, दूसरा अरबी व्यापारी, तीसरा भारतीय सुधारक, चौथा ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, पुर्तगाली मिशनरी के द्वारा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर देखिए, निम्न में से कौन दो ज्वलनशील गैसों हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का यौगिक तथा वह ऊर्जा का मुख्य स्रोत बन सकता है? पहला ऑप्शन है कोयला, दूसरा पेट्रोलियम, तीसरा जल, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से क्या बनता है? जल बनता है। ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखिए बारह नंबर, बारह नंबर का क्वेश्चन है, वे संसाधन जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं परंतु इनका उपयोग यहाँ पर नहीं होना चाहिए, नहीं, नहीं किया गया है, क्योंकि इंग्लिश में देखिए हैव नॉट बीन यूटिलाइज्ड लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पर उपयोग नहीं किया गया है, वे किस प्रकार के संसाधन माने जाते हैं? यानी कि कोई प्रदेश है, कोई देश या कोई जगह है जहाँ पर संसाधन है लेकिन उसका उपयोग नहीं किया गया है, तो उसको कौन सा संसाधन बोलेंगे? पहला ऑप्शन है संभावित, दूसरा जैव, तीसरा नवीकरणीय, चौथा राष्ट्रीय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला संभावी, संभाव्य यानी कि पोटेंशियल रिसोर्सेस हम लोग इसको कहेंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला तेरह नंबर देखिए, हमारे देश में निम्नलिखित में से कौन सा स्थान शीत मरुस्थल के रूप में जाना जाता है? पहला राजस्थान, दूसरा मिजोरम, तीसरा अरुणाचल प्रदेश, चौथा लद्दाख। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, देखिए लद्दाख। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट चौदह नंबर की ओर। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? पहला ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा राजस्थान, चौथा उत्तराखंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा मध्य प्रदेश, एमपी। फिर देखिए नेक्स्ट पंद्रह नंबर, निम्न में किनका मानना था कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं के चलते भारत की कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था औद्योगिक और नगरीय अर्थव्यवस्था समन्वित रूप से विकसित करेगी? पहला ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा महात्मा गांधी, तीसरा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, चौथा इंदिरा गांधी। तो इसका आंसर देखिए आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर पहला सही है, जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू। फिर देखिए नेक्स्ट सोलह नंबर, जल का महत्व संसाधन के रूप में समझते हुए राष्ट्रीय जल संसाधन के द्वारा प्रथम राष्ट्रीय जल नीति किस वर्ष बनाई गई? पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ सतासी, दूसरा ऑप्शन है 2002, तीसरा ऑप्शन है 2012 और चौथा ऑप्शन है 2019। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला उन्नीस सौ सतासी। फिर देखिए नेक्स्ट सत्रह नंबर, भारत में किस प्रकार की कॉफ़ी पैदा की जाती है जो अपनी गुणवत्ता के लिए विश्व विख्यात है? पहला ऑप्शन है देखिए रोबस्ता, दूसरा लाइबेरिका, तीसरा अरेबिका और चौथा एक्सेल्सा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा अरेबिका। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला अठारह नंबर, मैग्नेटाइट खनिज की विशेषता क्या थी? पहला ऑप्शन देखिए यह सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क है, दूसरा इसमें शत प्रतिशत लोहा पाया जाता है, तीसरा देखिए इसमें सर्वश्रेष्ठ चुंबकीय गुण होते हैं और चौथा देखिए इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, इनमें से सभी। फिर देखिए नेक्स्ट अगला उन्नीस नंबर, मरमुगांव पतन भारत के किस राज्य में स्थित है? मरमुगांव पतन भारत के किस राज्य में स्थित है? पहला ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा गोवा, चौथा गुजरात। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा गोवा में, गोवा में। फिर देखिए नेक्स्ट बीस नंबर, सरकार को उत्तरदायी बनाने में निम्न में से कौन अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? पहला ऑप्शन है जनता, दूसरा राष्ट्रपति, तीसरा स्थानीय सरकार, चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, जनता। जनता अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर देखिए नेक्स्ट अगला इक्कीस नंबर, निम्न में से किस प्रकार की व्यवस्था में केंद्रीय सरकार राज्य सरकार को कुछ खास करने का आदेश नहीं दे सकती? पहला ऑप्शन है एकात्मक, दूसरा संघीय, तीसरा निरंकुश, चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा संघीय। फिर देखिए नेक्स्ट अगला बाईस नंबर, अमेरिकी समाज की आंतरिक समस्या के मामलों को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर किसने उठाया था? पहला ऑप्शन है टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस ने, दूसरा टॉमी स्मिथ और सुजैन रुडोल्फ, तीसरा टॉमी स्मिथ और पीटर नॉर्मन ने, और चौथा टॉमी स्मिथ और प्लेटो ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस ने। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट तेईस नंबर। देखिए तेईस नंबर का क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अंठानबे में ब्रिटेन की सरकार और नेशनलिस्टों के बीच किस प्रकार का समझौता हुआ जिसमें दोनों पक्षों ने हिंसक आंदोलन बंद करने की बात स्वीकार की? पहला देखिए जल समझौता, दूसरा ऑप्शन है व्यापार समझौता, तीसरा ऑप्शन है कृषि समझौता, चौथा ऑप्शन है शांति समझौता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, शांति समझौता। फिर देखिए नेक्स्ट अगला इक्कीस नंबर, भारत में किस प्रकार की विभिन्नता आज बड़ी व्यापक हो चली है? पहला राजनीतिक, दूसरा धार्मिक, तीसरा जातीय, चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, इनमें से सभी। धार्मिक और जातीय तो पहले से ही चल रहा था, लेकिन आजकल राजनीतिक विभिन्नता भी देखी जाती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला पच्चीस नंबर, स्वर्गीय कांशीराम के नेतृत्व में उन्नीस सौ चौरासी में किस पार्टी का गठन हुआ था जो आज एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में जाना जाता है? पहला देखिए भारतीय जनता पार्टी, दूसरा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, तीसरा बहुजन समाज पार्टी, चौथा राष्ट्र कांग्रेस पार्टी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा बहुजन समाज पार्टी। आगे देखिए छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर का क्वेश्चन है, किसी विशेष वर्ग में उत्पादित किस प्रकार की वस्तुओं को कुल राष्ट्र उत्पाद की संज्ञा दी जाती है? पहला देखिए सभी वस्तु एवं सेवाओं, दूसरा सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं, तीसरा सभी मध्यवर्ती वस्तुओं एवं सेवाओं और चौथा इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सत्ताईस नंबर, मुद्रा का प्राथमिक कार्य है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए मुद्रा का कार्य। देखिए पहला ऑप्शन है मूल्य का हस्तांतरण, दूसरा विलंबित भुगतान का मान, तीसरा मूल्य का संचय और चौथा विनिमय का माध्यम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा, विनिमय का माध्यम। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 28 नंबर, सरकार द्वारा अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन है निजीकरण, दूसरा उदारीकरण, तीसरा विदेशी निवेश और चौथा व्यापार समर्थन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा उदारीकरण। फिर देखिए नेक्स्ट 29 नंबर, भारत के सकल घरेलू उत्पाद का एक बड़ा भाग कौन सा क्षेत्र प्रदान करता है? तो इसका ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन है उत्पादन, निर्माण, बिजली और गैस, दूसरा सेवा क्षेत्र, तीसरा कृषि और संबंध क्षेत्र और चौथा रक्षा और लोक प्रशासन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा सेवा क्षेत्र, सेवा क्षेत्र। फिर देखिए नेक्स्ट अगला हमारा एमसीक्यू का लास्ट क्वेश्चन 30 नंबर, भारत का राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर, 26 दिसंबर, 28 दिसंबर या 30 दिसंबर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, 24 दिसंबर को भारत का राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। तो हमने एमसीक्यू क्वेश्चन देख लिया 30। अब बढ़ते हैं हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर। इसी प्रकार से इस बार भी 2025 में भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा, कुछ कुछ यहाँ से भी रहता है, ठीक है, रिपीट होता है बैक टू बैक, इसीलिए आप लोग याद करते चलिएगा। बस एक बात को ध्यान में रखिएगा, कुछ कुछ सिलेबस से हटा है उस चीज़ को आप लोग देख लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट 31 नंबर, राष्ट्रवाद क्या है? तो इसका उत्तर देखिए, राष्ट्रवाद एक ऐसी मनस्थिति है जिसमें एक समूह के लोगों की भावना या संवेग एक साथ मिलकर एक भौगोलिक क्षेत्र में रहते हैं, एक जैसी भाषा बोलते हैं, जिनका एक साहित्य होता है, जिनमें राष्ट्रवाद की भावना से युक्त प्रत्याशाएं होती है, जो जनसाधारण की परंपराओं से जुड़ा होता है, इसको राष्ट्रवाद कहते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट बत्तीस नंबर, बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड क्या है? चौरी चौरा कांड क्या है? तो इसका उत्तर देखिए, चौरी चौरा उत्तर प्रदेश में गोरखपुर के पास एक कस्बा था जहां 4 फरवरी 1922 को भारतीयों ने ब्रिटिश सरकार की एक पुलिस चौकी पुलिस चौकी को पुलिस चौकी को आग लगा दी थी, जिससे उसमें छुपे हुए 22 पुलिस कर्मचारी जिंदा जलकर मर गए थे। इस घटना को चौरी चौरा के नाम से जाना जाता है। तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट तैंतीस नंबर, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं किस प्रकार लाभप्रद है? तो इसका उत्तर देखिए, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं का उपयोग जल विद्युत उत्पादन और बाढ़ नियंत्रण के लिए किया जाता है। इसके अलावा बहुउद्देशीय बांधों के निर्माण से पुष्प और जीव जंतुओं का जीवन खराब हो जाता है। फिर देखिए नेक्स्ट चौंतीस नंबर, भारत में कृषि की प्रमुख ऋतुएं कौन कौन सी है? तो इसका उत्तर देखिए, भारत में कृषि के प्रमुख तीन ऋतुएं रबी, खरीफ, जायद। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट पैंतीस नंबर, लोकतंत्र के लिए राजनीतिक दल क्यों आवश्यक माने जाते हैं? तो देखिए इसका उत्तर, राजनीतिक दल लोगों का ऐसा समूह होता है जो साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं, सत्ता में भागीदारी करते हैं, समाज के विकास के लिए कुछ नीतियों और कार्यक्रमों पर सहमत होते हैं तथा उन पर मिलकर काम करते हैं। बिना राजनीतिक दलों के लोकतंत्र के बारे में कल्पना करना ही असंभव है, क्योंकि अगर दल ना हो तो सारे उम्मीदवार स्वतंत्र या निर्दलीय होंगे, तब उनमें से कोई भी बड़े नीतिगत बदलाव के बारे में लोगों से चुनावी वायदे करने की स्थिति में नहीं होंगे। सरकार बन जाएगी पर उनकी स्थिति संदिग्ध होगी। निर्वाचित प्रतिनिधि सिर्फ अपने निर्वाचन क्षेत्रों में किए गए कामों के लिए जवाबदेह होंगे, लेकिन देश कैसे चले इसके लिए कोई उत्तरदायी नहीं होगा। फिर देखिए नेक्स्ट छत्तीस नंबर, सांप्रदायिकता से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर देखिए, सांप्रदायिकता का अर्थ है अपने समुदाय के प्रति एक मजबूत लगाव। यह किसी का अपना धर्म, क्षेत्र या भाषा हो सकता है। यह समुदायों के बीच हितों के अंतर को बढ़ावा देता है, जो समुदायों के बीच शत्रुता के प्रति असंतोष पैदा करता है। फिर देखिए नेक्स्ट सैंतीस नंबर, राष्ट्रीय आय की परिभाषा दीजिए। राष्ट्रीय आय की परिभाषा, राष्ट्रीय आय देश के निवासियों द्वारा एक वर्ष में घरेलू सीमाओं के भीतर या बाहर उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य का कुल योग है। यह एक वर्ष में उत्पादन द्वारा नागरिकों की शुद्ध आय है। फिर देखिए अड़तीस नंबर, जल किस प्रकार एक दुर्लभ संसाधन है? जल किस प्रकार एक दुर्लभ संसाधन है? तो इसका उत्तर देखिए, पूरे जल का मात्र 30% भाग ही नदियों, तालाबों और भूमिगत जल के रूप में है। इस जल का वितरण भी काफी असमान संसाधन है। यद्यपि जल इस धरती का सर्वाधिक उपलब्ध संसाधन है, तथापि मानव उपयोग के लिए यह तेजी से दुर्लभ होता जा रहा है। इसलिए जल को एक दुर्लभ संसाधन कहते हैं। जल एक अच्छे प्राकृतिक संसाधन है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला सेक्शन सी की ओर। देखिए उनचालीस से छियालीस नंबर तक। उनचालीस नंबर का क्वेश्चन है, फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य परिणाम क्या था? फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य परिणाम, तो इसका उत्तर देखिए, फ्रांसीसी क्रांति के बाद श्रमिक अधिकारों के समर्थक और अंतिम समुदाय के सदस्य लुई बैंक द्वारा प्रचारित राष्ट्रीय कार्यशालाएं स्थापित की गई और शुरू में बेरोजगारों में कमी आई। क्रांतिकारी भावना पूरे ब्यूरो में फैलती रही, जिससे जर्मनी में मार्च क्रांति की शुरुआत हुई, जिसने बाद में जर्मन परिसंघ के राज्यों के एकीकरण के लिए आधार तैयार किया। हालांकि फ्रांस में स्थितियां लंबे समय तक इतनी आदर्श नहीं रही। फिर देखिए चालीस नंबर, कॉर्न लॉ क्या था, इसे समाप्त क्यों कर दिया गया? कॉर्न लॉ ब्रिटिश सरकार द्वारा ब्रिटेन में लगाया गया एक आयातित खाद्य कानून था, जो ब्रिटिश सरकार ने यूनाइटेड किंगडम में 1815 ईस्वी से 1846 के बीच लगाया था, जिसके तहत कुछ निश्चित खाद्य पदार्थ के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया। इस कानून को लागू करने का उद्देश्य ब्रिटेन में घरेलू अनाज के उत्पादन को बढ़ावा देना और उनकी कीमतों को महंगा करना था। अंततः 1846 ईस्वी में कॉर्न लॉ को निरस्त कर दिया गया, जो निर्माताओं के लिए जीत थी, जिनके गिरफ्तार में भूस्वामी हितों के खिलाफ अनाज की सुरक्षा की वजह से बाधा उत्पन्न हुई। सत्रह सौ इक्यानवे के बाद सुरक्षात्मक कानून ने युद्ध द्वारा लगाए गए व्यापार प्रतिबंधों के साथ मिलकर अनाज की कीमतों में तेजी से वृद्धि करने के लिए मजबूर किया। फिर देखिए इकतालीस नंबर, वन संरक्षण के तीन कारगर उपाय बताएं।
वन संरक्षण के तीन उपाय निम्नलिखित हैं। देखिए, पहला वृक्षारोपण, दूसरा पेड़ों को काटने पर रोक लगाना, तीसरा वनों को आग से बचाना। फिर देखिए बयालीस नंबर, सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है? बताइए, सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है? तो इसका उत्तर देखिए, टकराव को रोकने के लिए सत्ता की साझेदारी जरूरी इसलिए है क्योंकि इसमें सामाजिक समूह के बीच टकराव का अंदेशा कम हो जाता है। क्योंकि सामाजिक टकराव आगे बढ़कर अक्सर हिंसा और सामाजिक स्थिरता का रूप ले लेता है, इसलिए सत्ता में हिस्सा दे देना राजनीतिक व्यवस्था के स्थायित्व के लिए अच्छा है। बहुसंख्यक समुदाय की इच्छा को बाकी सभी पर थोपना तत्कालिक तौर पर लाभकारी लग सकता है और आगे चलकर यह देश की अखंडता के लिए घातक हो सकता है। बहुसंख्यकों का आतंक सिर्फ अल्पसंख्यकों के लिए ही परेशानी पैदा नहीं करता, अक्सर यह बहुसंख्यकों के लिए भी बर्बादी का कारण बन जाता है। फिर देखिए दूसरा, लोकतंत्र की आत्मा। सत्ता की साझेदारी वास्तव में लोकतंत्र की आत्मा है। लोकतंत्र का अर्थ ही होता है कि जो लोग इस शासन व्यवस्था के अंतर्गत हैं उनके बीच सत्ता को बांटा जाए और ये लोग इसी दरे से रहे। इसलिए वैध सरकार वही है जिसमें अपनी भागीदारी के माध्यम से सभी समूह शासन व्यवस्था से जुड़ते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट तैंतालीस नंबर, तैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है, संघ सूची से क्या तात्पर्य है, इसमें कौन-कौन से विषय सम्मिलित हैं? तो संघ सूची, देखिए इसका उत्तर, संघ सूची में दिए गए विषय पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। संविधान के लागू होने के समय इनमें संतानवे विषय थे, वर्तमान समय में इसमें एक सौ विषय हैं। फिर देखिए संघ सूची में राष्ट्रीय रक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, संचार और मुद्रा शामिल है। इन विषयों को इस सूची में इसलिए शामिल किया गया है क्योंकि इन मुद्दों पर एक समान राष्ट्रीय नीति के निर्माण की आवश्यकता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट चवालीस नंबर, परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए उत्तर, इधर परंपरागत है, इधर गैर परंपरागत है, बीच में लाइन खींच देना है आप सभी को। देखिए परंपरागत में पहला नंबर, इन स्रोतों का भंडार सीमित है। फिर देखिए गैर परंपरागत, इन भंडारों, इन स्रोतों का भंडार, ठीक है, इन स्रोतों का भंडार सीमित नहीं है।
फिर देखिए सेकेंड नंबर, यह अनवीकरणीय स्रोत है। फिर गैर परंपरागत में देखिए यह नवीकरणीय स्रोत है। फिर देखिए तीसरा नंबर उदाहरण, कोयला, पेट्रोलियम आदि। फिर देखिए गैर परंपरागत स्रोत में तीसरा नंबर उदाहरण में है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा इत्यादि। फिर देखिए नेक्स्ट पैंतालीस नंबर, भारत में उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत किन कारणों से हुई? तो इसका उत्तर देखिए, उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत उपभोक्ताओं के असंतोष के कारण से हुई, क्योंकि विक्रेता कई अनुचित व्यवसायों में शामिल होते थे। बाजार में उपभोक्ता को शोषण से बचाने के लिए कई कानून व्यवस्था, कोई कानून व्यवस्था उपलब्ध नहीं थी। यह माना जाता था कि एक उपभोक्ता की जिम्मेदारी है कि वह एक वस्तु या सेवा को खरीदते समय सावधानी बरते। इन संस्थाओं को लोगों में जागरूकता लाने में भारत और पूरे विश्व में कई वर्ष लग गए। इन्होंने वस्तुओं और सेवाओं की गुणवत्ता सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी विक्रेता पर भी डाल दी। फिर देखिए नेक्स्ट छियालीस नंबर, विश्वव्यापी आर्थिक महामंदी का भारत पर पड़े तीन प्रभाव बताइए। देखिए पहला, कृषि क्षेत्र में देखिए भारत की अधिकांश जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी, इसीलिए यहाँ पर कृषि उपजों का बड़े पैमाने पर उत्पादन होता था। महामंदी से पहले भारत ने कृषि उत्पादों का निर्यात करना और तैयार मालों का आयात करना शुरू कर दिया था। दूसरा देखिए, किसानों और काश्तकारों की स्थिति अधिक खराब। आर्थिक महामंदी के दौरान किसानों और काश्तकारों पर दोहरी मार पड़ी थी। अनाज की कीमतों के निचले स्तर पर चले जाने से उनकी आय तो कम हुई, साथ ही सरकार की तरफ से लगान वसूली में भी कोई छूट नहीं दी गई।
तीसरा नंबर देखिए, सोने का निर्यात। महामंदी के दौरान किसान और काश्तकारों सहित अनिश्चित आय वाले सभी लोगों के सामने खाने के लाले पड़ गए थे।
उनके पास दो जून की रोटी के लिए भी पैसे नहीं था। ऐसे में उन्होंने अपने खर्च चलाने के लिए घर के गहने जेवर बाजार में बेचना शुरू कर दिया था। बाजार में भारी मात्रा में सोना पहुंचने लगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 47 नंबर, जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए। इसका उत्तर देखिए, जर्मनी का एकीकरण जिन जिन सोपानों में हुआ उनका विवरण इस प्रकार था। देखिए 18वीं शताब्दी में जर्मनी अनेक राज्यों प्रसिया, बावेरिया, सेक्सनी आदि में बटा हुआ था, इसीलिए इसका आर्थिक विकास बहुत धीमा था। राष्ट्र चेतना के जागृत होने पर जर्मनी के विभिन्न राज्यों के लोगों ने एकीकरण की मांग करना आरंभ कर दिया। 1815 ईस्वी के राज्यों को ऑस्ट्रिया के साथ मिलाकर एक जर्मन महासंघ की स्थापना की कोशिश की गई। 1848 ईस्वी में इनमें से बहुत से राज्यों में विद्रोह हुए। लोगों ने वहां के शासकों को संवैधानिक सुधार करने तथा जर्मनी का एकीकरण करने के लिए विवश किया। इस उद्देश्य के लिए फ्रैंकफर्ट में एक राष्ट्रीय पार्लियामेंट बुलाई गई, जिसे संविधान निर्माण का कार्य सौंपा गया, परंतु इस पार्लियामेंट को ऑस्ट्रिया के विरोध के कारण सफलता नहीं मिली। इसलिए इसके साथ दमन चक्र आरंभ हो गया और बड़ी संख्या में क्रांतिकारियों को देश छोड़कर भागना पड़ा और अज्ञातवास करना पड़ा। तो इसका आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 48 नंबर, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है, कृषि की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो इसका उत्तर देखिए, देश की अधिकांश आबादी अपनी आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर है। कृषि क्षेत्र व देश की कुल जीडीपी में लगभग 14% का योगदान देता है। हालांकि कृषि क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लेकिन इस क्षेत्र में लगातार गिरावट आ रही है, जबकि सेवा क्षेत्र में तुलनात्मक रूप से सुधार हो रहा है।
कृषि की विशेषताएं, पहला देखिए जीवन निर्वाहक कृषि। भारतीय कृषि जीवन निर्वाहक किस्म की है, जिसका मुख्य उद्देश्य देश की संपूर्ण आबादी की खाद्य आवश्यकताओं की पूर्ति करना है। यहाँ किसान फसलों का चयन राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के लिए अतिरिक्त उत्पादन के बजाय अपनी घरेलू आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर करते हैं।
दूसरा देखिए, खाद्यान्नों की प्रधानता। भारतीय कृषि में मुख्य रूप से खाद्यान्नों का ही उत्पादन किया जाता है, जो कुल कृषि भूमि का 75% भाग और संपूर्ण कृषि उत्पादन का 180% भाग प्रदान करते हैं। देखिए तीसरा, फसलों की विविधता। कृषि में फसलों की विविधता पाई जाती है। कभी-कभी तो एक ही खेत में एक साथ 4-5 फसलें बोई जाती है। फिर देखिए चौथा नंबर, छोटा भूजोत आकार। भौतिक, आर्थिक और सामाजिक कारकों के कारण भूजोत छोटी, विखंडित और आधुनिक कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। फिर देखिए नेक्स्ट 49 नंबर, खैर इस चीज़ को तो हटा दिया गया है सिलेबस से इस बार, ठीक है। देखिए दबाव समूह और राजनीतिक दलों के आपसी संबंधों का स्वरूप कैसा होता है, वर्णन करिए, जिसको हटा दिया गया है। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे 50 नंबर। भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास में तृतीयक क्षेत्र कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभा रही है, क्या आप इससे सहमत हैं? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1 2 3 4 5 बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। इसका उत्तर देखिए, जीडीपी से हमारा तात्पर्य तीनों क्षेत्रों के उत्पादों के योगफल से है। इसे सकल घरेलू उत्पाद भी कहा जाता है। इस प्रकार वे गतिविधियां जिनके द्वारा चीज़ों के निर्माण की अपेक्षा सेवाओं का निर्माण होता है उसे तृतीयक क्षेत्र कहा जाता है। इस बात में कोई संदेह नहीं कि भारत में विकास प्रक्रिया से जीडीपी में तृतीयक क्षेत्र की हिस्सेदारी में वृद्धि हुई है। 1973 से 2003 के 30 वर्षों में जीडीपी की वृद्धि में प्राथमिक क्षेत्रों की हिस्सेदारी 25% थी। इसी प्रकार इस काल में द्वितीयक क्षेत्र की हिस्सेदारी लगभग 25% थी। इस काल में तृतीयक क्षेत्र की हिस्सेदारी कोई 50% थी। फिर देखिए नेक्स्ट, परंतु रोजगार के क्षेत्र में तृतीयक क्षेत्र की हिस्सेदारी कोई उतनी अधिक न हो सकी। वर्ष 2000 में रोजगार के क्षेत्र में प्राथमिक क्षेत्र की हिस्सेदारी 60% थी, द्वितीयक क्षेत्र की 18% और तृतीयक क्षेत्र की 22%। इस प्रकार रोजगार के क्षेत्र में वर्ष 2000 में प्राथमिक क्षेत्र की हिस्सेदारी सबसे अधिक थी। यहाँ अभी भी 66% के लगभग लोग कार्यरत थे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि तृतीयक क्षेत्र की जीडीपी में तो हिस्सेदारी बढ़ी है, परंतु रोजगार के क्षेत्र में अभी इतनी नहीं बढ़ी है। इस ओर भी प्रयत्न जारी है। भविष्य में रोजगार के क्षेत्र में भी तृतीयक क्षेत्र की भागीदारी बढ़ने की संभावना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला 51 नंबर देखिए, जी सेवेंटी सेवन क्या है? जी सेवेंटी सेवन को ब्रिटेन वुड्स की जुड़वा संतानों की प्रतिक्रिया किस आधार पर कहा जा सकता है, व्याख्या करें। तो इसका उत्तर देखिए, पहला, जी सेवेंटी सेवन विकासशील देशों का एक समूह है जो नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था को प्राप्त करने के लिए सामूहिक रूप से कार्य करता है। दूसरा देखिए, आईएमएफ और विश्व बैंक की असंतोषजनक सेवाओं के कारण नए आज़ाद हुए मुल्कों ने जी सेवेंटी सेवन का संगठन किया।
फिर देखिए तीसरा, इनकी आज़ादी के बाद ब्रिटेन वुड्स की संस्थाओं ने गरीब मुल्कों को वित्त सहायता का प्रस्ताव किया। फिर देखिए चौथा, लेकिन इसके एवज में उनके प्राकृतिक संसाधनों को गारंटी के तौर पर इन संस्थाओं ने अपने नियंत्रण में ले लिया। फिर देखिए पांचवा, इस प्रकार विकासशील देश जो विकसित देशों की भांति औद्योगिक विकास की राह पर चलना चाहते थे, ब्रिटेन वुड्स की संस्थाओं ने उनका मार्ग अवरुद्ध कर दिया। प्रतिक्रिया स्वरूप जी सेवेंटी सेवन या समूह सेवेंटी सेवन
अस्तित्व में आया।
आगे देखिए 52 नंबर, दिए गए भारत के मानचित्र पर गन्ना, चाय, कहवा, रबर और तंबाकू के उत्पादक क्षेत्रों को दर्शाएं। तो इस तरीके से एक मानचित्र वाला भी क्वेश्चन आता है। यहाँ पर ये वाला दिया हुआ रहेगा और इसमें दर्शाना है आपको गन्ना उत्पादक क्षेत्र, चाय उत्पादक क्षेत्र, कहवा उत्पादक क्षेत्र, रबर और तंबाकू उत्पादक क्षेत्र। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देखिए इस तरीके से जो है ये आपका गन्ना का है, तो यहाँ पर गन्ना है। फिर देखिए चाय के लिए, चाय के लिए आपका ये वाला है, चाय के लिए इधर देखिए यहाँ पर। उसके बाद कहवा के लिए स्टार बना हुआ है, ये सब कहवा के लिए है। फिर देखिए रबर के लिए त्रिभुज बना हुआ है, रबर के लिए त्रिभुज, तो त्रिभुज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। फिर देखिए तंबाकू के लिए वर्ग बना हुआ है, तो ये सब सब तंबाकू का है। तो इस प्रकार से इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने आप सभी को 2024 का ओरिजिनल क्वेश्चन बता दिया है। कुछ कुछ क्वेश्चन वैसे डिलीटेड सिलेबस से है, फिर भी मैंने सभी क्वेश्चन को आपको पढ़कर बता दिया है। जो इस बार सिलेबस में है उसको आप लोग अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पर जो भी क्वेश्चन सभी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन रिपीट भी होता है, याद कर लीजिएगा। मैंने आप लोगों के लिए मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन पर वीडियो अपलोड कर दिया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।